आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो है फिजो थेरपे इन शायाटिका शायाटिका यानि जो आपकी जो शायाटिक नर्फ जो आपके L4, L5 के मन के में से निकलती है जब वो कई कि किसी भी वज़े से कहीं दब जाती है उसकी वज़े से आपके पैर में जो जंचनाटी, जो नमनेस और जो सुनापन जिसे हम कहते हैं और जो दर्द कमजोरी जो आप महसूस करते हैं उसे हम शायाटिका कहते हैं शायाटिका कोई बीमारी नहीं है ये एक लक्षन है तो मैं इस वीडियो में कुछ best exercises और कुछ best stretches लेके आई हूँ जिससे आपको आपके शायाटिका के जो पेन है उससे आपको निजात पाने में मदद मिलेगी तो ये वीडियो आप अंत तक जरूर देखेगा और इस वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिससे आपको आपके शायाटिका के पेन में रिलीफ जली मिलने में मदद मिलेगी तो चलिए हम अपने exercises की तरफ पढ़ते हैं अपूस मेरा left हाला जो पैर है उसमें शायाटिका की तकलीफ है तो सबसे पहले मैं exercise करने मुझे इस तरफ से पैर पकड़ना रहेगा अपने घुटने के जो नीचे से और फिर इस तरफ से पैर सीधा करना है इस stretch करने से जो है आपकी शायाटिका जो नर्व है वो खीचेगी और आपको फिर इस तरह से पंजा उपर नीचे पंजा उपर नीचे बहनी exercise करने रहेगी उसमें जो है आपकी शायाटिक ड़्द है वो यहां से इस तरह से पास होती है तो आपको इस तरह से position रखके उसको इसे स्टैच कर ना है यहाँ से आप अंजेभ को इस तरह से अपनी तरह खीन्स सथे और उसे इस तरह से कि ऐसके एक्सराइस की तरह बढ़ते हैं बहुँ है पायरव पायनी फॉर्म स्ट्रेश्च जिन धुण मुझे से मेरे यही बन पैर अफेक्टेड है तो इस पैर को मुझे स्टर से रखके इसको फिगर ओफोर में लेके कौन से तरज से स्ट्रेच करना रहेगा अब जो हमें करने फोरा में है वो खुले और वहां से जो नर्फ है वो थोड़ी सी फ्री हो जाए कि शायडिक वही है जो नर्फ जो जो दप जाती है मनके के बीच में तो जो खुलेगी तो जो मनका खुलेगा तो आपकी जो नर्फ है वो फ्री हो जाए ब अब जो दूसरी हमें एक्सर numéro करनी है वो प्रीजिंग एक्सरेज करनी है तो कि दुख से संपारे है का मग पर उठानी है उसको होल करना है और नीचे यह आपके हैंस्ट्रिंग मसल्स ग्लूटियस मसल्स पर अच्छा वर्ट करती है इससे भी आपको बहुत रेलीफ में लेगा है उसमें हमको इस तरह से हमारा जो भुटना है वो इस तरह से हमें अपनी छाती की तरफ खीचना ह और जिन लोगों को घुटने की तकलीफ है जिन लोगों को भी घुटने की आर्थराइटे से उसकी तकलीफ है तो वो इस तरह से ना पकड़े वो अपना हात जो नीचे से पकड़के फिर जहां इसे भी लगबद आप 15-20 सेकंड तक होल्ड करिए और अप्ट्रों में एक्सिसाइज करनी है वो है आपको इस सबसे कोजिशन में नहीं और अप्नी कमल से यह आपका जो एर्बो है वो आपके शोल्डर के निचे आए और इस तो आपको स्ट्रेच कर लागी जू एक्सिसाइज में उसमें इस दर से उपने हैं आप जो हम एक्सिसआज करेंगे उसमें आपको स्थाएजिशन में नहीं है भूनों हाथ पे और दोनों गुपनों पे और जो आपका ये जो पार्ठ है कमर का, उसको अपर इसतर से अंदर करना है और उटकरना है इससे के आए जो आपकी जो डुवर्टी ब्राज है उसमें प्रलज्न, दात लेख उसमें पदल से कम हो में होगी अब जो हम एक्सरसाइज करी है उसमें हम इस तर से यह जो मेरा लेफ्ट पैर है इसमें मुझे तक्रीफ है तो मुझे इस तर से दोलू पैर ले लेने हैं और दूसी ताइब साइड पे इस तर से जुपाना रहेगा ताकि यह जो पार्थ है यहां से जो मंड के हैं खुले और वहां की जो नस है वो फ्री हो जाए अब मैं आपको एक मैजिकल ट्रिक बताती हो शाय टिका के पेंग में रिलीफ मिलने के लिए यह जनरली उन लोगों के लिए जिनको पाईरी फॉर्मिस जो हमारी मसल है वो अगर टाइट हो जाती है उसकी बज़े से घ्रिका है तो यह जो टेक्निक वो बिल्कुल मैजिकल है उन लोगों के लिए आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा तो इसके लिए आपको इस तरह से टैनिस बॉल ने लेनी है और आपकी जो यहां जो पार्ट है उस पे जहां से य तरह से रूल करना रहेगा ध्यान रखी कि जब आप यह करेंगे तो उसमें आपको पेल हुगा तो आपको अनकंफोर्टेबल लगेगा तो वो अच्छा है इसका मज़को टेक्निक आप पिफर्व करें लगबद आपको 30 सेकंद्स के लिए करना रहेगा और ऐसा आप 2 सेट इसका मज़सां करद blend मि सब्सक्राब आपको इस तर इसर एक कि अरुधे भारी करेंगे और याया करना रहा और तो यह तिरए कि विडियो जो पसंद आया हो या कुछ भी आपको इसमें बेनेफिशल लगा हो तो इससे लाइक ज़रूर करेगा, कॉमेंट करेगा और सबस्क्राइब करेगा और जिन लोगों को इस तकलीफ है उनके साथ शेर ज़रूर करेगा, थाइंक यू एंड टेक क्या